हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। जी हाँ दोस्तों, ये भी एक स्कॉलरशिप का स्टेटस है, UP Scholarship. जिन बच्चों का अभी तक मतलब स्टेटस नहीं मतलब शो हो रहा है तो वो एक बार और चेक कर लें। अगर स्टेटस शो हो रहा है तो उनका स्कॉलरशिप में आपको क्या-क्या परेशानी है यहाँ पे आपको मालूम हो जाएगा। तो एक बार अपना ज़रूर चेक कर लें और जो भी दिक्कत है नीचे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। हम आपको बताते हैं क्या-क्या आपको परेशानी हो सकती है। ठीक, यहाँ पे जनरली आपको मैं बात करूँ चौथे नंबर से तो अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस में प्रॉब्लम आ रहा है बच्चों का, और पाँचवें पे verification by district welfare officer से प्रॉब्लम आ रहा है, या करंट स्टेटस से प्रॉब्लम आ रहा है। अगर इन तीनों में दिक्कत है आपका तो मतलब स्कॉलरशिप आने में आपका दिक्कत हो सकता है। लेकिन इस स्टेटस में क्या प्रॉब्लम है, देखिए इस स्टेटस में चौथे नंबर पे account verification status rejected by bank से प्रॉब्लम है। ये UID never enable for DBT इसमें प्रॉब्लम है। इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, इसको सॉल्व करने के लिए आपको बैंक पे जाना होगा। जिनका भी स्टेटस में बहुत सारे बच्चों का अधिकतर यही शो हो रहा है, तो अगर बैंक में अगर आपको कुछ भी दिक्कत है, बैंक से रिलेटेड कोई भी दिक्कत है, चौथे नंबर में अगर आपका कोई दिक्कत है तो आपको सीधे बैंक पे जाना होगा। चौथे नंबर में अगर किसी का दिक्कत है बैंक पे जाना होगा, और जिनका ये दिक्कत है उसको क्या करना होगा वो भी मैं आपको बताता हूँ। उसके के लिए आपको मतलब एक एप्लीकेशन फॉर्म लिखना होगा। किस तरह एप्लीकेशन लिखना होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, और बैंक और एप्लीकेशन के साथ कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आइए देखते हैं कि क्या-क्या आपको लगेगा। तो सबसे पहले अभी आपको एप्लीकेशन लिखने के बारे में मैं बता रहा हूँ। देखिए आपको कैसे एप्लीकेशन लिखना है। देखिए सबसे पहले आप जैसे भी एप्लीकेशन लिखते हैं, जो भी उसका फॉर्मेट होता है सेम उसी तरह आपको बनाना है। तो देखिए सेवा में लिखना है बैंक प्रबंधक महोदय या महोदया, बैंक का नाम लिखना है, बैंक जो भी ब्रांच है उसका नाम, दिनांक लिखना है, और विषय क्या रहेगा, डीबीटी में यूआईडी समक्ष करने के लिए ये आपका विषय रहेगा। आदरणीय सर या मैडम, जो भी आप महोदय कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हैं, सर लिखेंगे बिल्कुल। और देखिए आपको क्या लिखना है, मेरा नाम ये ये है, जो आपकी शाखा में खाता धारक की संख्या ये है, और मैं यह निवेदन करता हूँ या निवेदन करती हूँ कि कुछ सामान्य समस्या के वजह से मेरा यूआईडी जो है यूआईडी डीबीटी के लिए सक्रिय रही है, जिस वजह से मुझे छात्रवृत्ति प्रक्रिया को आगे बढ़ाने में बाधा आ रही है, और मैं चाहती हूँ कि आप इस मेरी समस्या का समाधान जल्द से जल्द करें, और अतः आपसे यही मेरी प्रार्थना है या यही मैं आपके लिए मतलब रिक्वेस्ट जो भी आप करना चाहते हैं ये, और जो भी ये धन्यवाद। और आपका आज्ञाकारी शिष्य जो भी यहाँ पे आपका नाम और मोबाइल नंबर और आधार नंबर लिख देना है और आपका डेट और साइड में यहाँ पे दिनांक भी लिख दीजिएगा, दिनांक नीचे भी लिख दीजिएगा, ठीक। ये हो गया एप्लीकेशन आपको। और इसके साथ अब अब मैं आपको बता दूं क्या-क्या आपको और भी मतलब डॉक्यूमेंट्स लगेंगे साथ में। देखिए, एक तो स्टेटस, जो भी स्टेटस का जो भी आपका शो हो रहा है स्टेटस स्कॉलरशिप का वो, उसके बाद आपको पहले नंबर पे जो भी आपका स्कॉलरशिप का स्टेटस जहाँ पे आपको दिक्कत है बैंक से, उसको देखने के लिए बैंक में आपको स्टेटस जमा करने उसको वो तो लगेगा ही। तो आपके लिए मतलब स्कॉलरशिप स्टेटस, स्कॉलरशिप स्टेटस और उसके बाद दूसरे नंबर पे आपको बैंक पासबुक ले लीजिएगा, बैंक पासबुक, बैंक पासबुक हो जाएगा दूसरे नंबर पे। उसके बाद आधार कार्ड भी आप लीजिएगा। देखिए आप आधार कार्ड नंबर दे भी रहे हैं और आधार कार्ड का फोटोकॉपी ले लीजिएगा, बैंक पासबुक ले लीजिएगा और ये इन चीज़ों और एप्लीकेशन के साथ आपको जमा कर देना। और उसकी मतलब तीन दिन के अंदर वो बताएंगे, तीन दिन मिनिमम तीन दिन के अंदर सही हो जाएगा। तो जो भी आपको दिक्कत होता है नीचे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। और ये रहा मतलब बैंक से रिजेक्ट, रिजेक्ट होने के लिए, रिजेक्ट जो भी फॉर्म है उसको किस तरह सही करेंगे, इस तरह आप सही करेंगे एप्लीकेशन लिख कर एक प्रक्रिया के साथ चलेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो उस पर बैंक आपके मतलब कार्रवाई।